किसान बंधुओं, नमस्कार। आजकल जैविक उत्पादों की मांग बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। अब लोगों का विश्वास हो रहा है कि जैविक विधि से तैयार खाद तथा कीटनाशक का प्रभाव भले ही धीरे धीरे होता है, लेकिन इससे वातावरण की सुरक्षा और मानव एवं जीवधारियों का स्वास्थ्य ठीक रहता है। किसान कल्याणकारी क्लब उत्तर प्रदेश के तरफ से मैं इस वीडियो में नीमगिरी से जैविक कीटनाशक बनाने की सरल विधि की जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूँ। तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय कीट विज्ञान विभाग के पूर्व प्रोफेसर डॉक्टर एस रघुरमन ने देश में नीम के ऊपर तरह तरह के शोध कार्य किए हैं, जिनके अनुसार नीमगिरी से ही कीटनाशक बनाना इसलिए ज़्यादा कीटों पर प्रभावकारी होता है क्योंकि अजादिराक्तिन कीटनाशक तत्व की अधिकतम मात्रा नीम के गिरी में ही पाई जाती है। डॉक्टर रघुरमन के अनुसार जैविक कीटनाशक बनाने हेतु नीम के पीले फलों के छिलकों को पानी में रगड़कर बीज और छिलके को अलग कर लें। नीम के बीज को धूप में अच्छी तरह से सुखा करके भीतर की गिरी को अलग कर लेते हैं। गिरी को सिलबट्टे या खरल या मिक्सी से नीमगिरी का पाउडर बना लें। नीमगिरी से जैविक कीटनाशक बनाने के लिए 50 ग्राम नीमगिरी पाउडर को 500 मिलीलीटर पानी में रात भर के लिए उसको अच्छी तरह से मिला करके और ढक कर रख दें। दूसरे दिन सुबह सफ़ेद पतले सूती कपड़े से पाउडर को छान लें। जो द्रव छानने से मिला है इसी में अजादिराक्तिन नामक कीटनाशक होता है। इसमें पुनः 500 मिलीलीटर साफ पानी मिलाएँ और 10 ग्राम खादी सोप या 10 मिलीलीटर तरल साबुन को अच्छी तरह से इसमें मिला दें। अब इस घोल को स्प्रेयर में डालकर पौधों के ऊपर छिड़काव करें। यदि तुलसी के पौधों में लेस बग कीट या पत्ती काटने वाला कीट लगे हैं तो यह घोल 100 पौधों के लिए पर्याप्त है। इस जैविक नीमगिरी कीटनाशक को सात दिन के अंतराल पर तीन बार छिड़क कर कीट ग्रसित पौधों को नुकसान से बचाया जा सकता है। इसका ध्यान रखें कि शाम या सुबह ही दवा का छिड़काव करें। बरसात या तेज़ धूप में दवा बिल्कुल न छिड़कें। इस जैविक कीटनाशक से कीटों की वृद्धि और आक्रमण में कमी आती है। संश्लेषित दवाओं की तरह यह तुरंत कीटों को नहीं मारता, लेकिन धीरे धीरे असर करता है। कीटों के प्रजनन शक्ति में कमी करता है, कीटों को भगाता है और उनकी बढ़ोतरी में भी कमी लाता है। उनमें आपस में भ्रम पैदा होने के कारण प्रजनन शक्ति जो है कम हो जाती है और कीटों की संख्या पर इसका असर पड़ता है। यदि बड़े पैमाने पर एक हेक्टेयर के लिए दवा बनानी है तो लगभग 30 किलोग्राम नीमगिरी पाउडर की आवश्यकता होती है, जिसको प्रति हेक्टेयर 600 लीटर पानी में घोलकर छिड़का जा सकता है। जैसा पहले बताया है, उसी अनुपात में खादी सोप या तरल साबुन की आवश्यकता होती है। द्रव को छानने के बाद ठोस पाउडर के अवशेष को जो घुल न सके उसे पौधों के जड़ों में डालकर गुड़ाई कर दें। इससे पौधों में तेज़ी से बढ़ोतरी होती है और मिट्टी में पाए जाने वाले कीट भी कम हो जाते हैं। यदि आपको इस वीडियो से जानकारी मिली है तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।